Hello everyone, मैं हूं ममता और स्वागत है आपका Kalakari Hub में।
तो फ्रेंड्स, आज हमारी किचन में बन रही है हम सबके घरों में बनने वाली Ghar Vali Chai, लेकिन कुछ सीक्रेट टिप्स के साथ और एक perfect मेज़रमेंट के साथ, ताकि आपकी चाय बने एकदम ताज़ा कड़क, जिसकी एक चुस्की ही आपके दिन भर की थकान को दूर भगा दे। और फ्रेंड्स, कई बार ऐसा होता है कि आप जो सुबह शाम चाय बनाते हैं उसमें एक जैसा स्वाद नहीं आता, लेकिन आज की रेसिपी से अगर आप चाय बनाएंगे तो आपकी चाय का स्वाद एकदम perfect आएगा, क्योंकि आज की रेसिपी में हमने बताया है एक perfect मेज़रमेंट और कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो सबसे पहले हमने चाय का भगोना रखा है और उसमें डाला है एक कप पानी। यहाँ मैं दो कप चाय का मेज़रमेंट बता रही हूँ। और पहले हमें पानी को बॉईल करना है, हमें कच्चे पानी में कुछ भी नहीं डालना है, यानी हमें पानी को पका लेना है। तो चलिए, जब तक पानी में एक बॉईल आ रहा है तब तक हम यहाँ देख लेते हैं। ये एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का लिया है, दो हरी इलायची ली है छोटे वाली और एक लौंग ली है। आप लौंग को स्किप कर सकते हैं, लेकिन आप मेरे कहने से एक बार लौंग ज़रूर डालिएगा, आपकी चाय में बहुत ही अमेजिंग टेस्ट आएगा। और ये आजकल सर्दियों में तो बहुत फ़ायदेमंद है, सर्दी खांसी जुकाम होता रहता है तो उसमें बहुत फ़ायदा करती है। और यहाँ हमने एक क्रशर लिया है, इसको कूटनी भी बोलते हैं। तो दो इलायची को हम पहले कूट लेंगे अच्छे से और फिर लौंग को कूटेंगे और फिर अदरक को। ये हमने लौंग, इलायची और अदरक का मिक्सचर बना लिया है। फ्रेंड्स, आप अगर इस मिक्सचर वाली चाय को पियेंगे ना तो आपका सर दर्द भी दूर हो जाएगा। और ये देखिए, पानी में बॉईल आ गया है अच्छे से। अब हम अपना ये मिक्सचर डाल देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यही छोटे-छोटे टिप्स हैं जिससे आपकी चाय एकदम perfect बनेगी कि हमें ठंडे पानी में कुछ भी नहीं डालना है, पानी को बॉईल करना है, फिर कुछ डालना है और उसके बाद भी हमें ये मिक्सचर डालना है अदरक वगैरह का। तो ये अदरक वगैरह का मिक्सचर डालने के बाद इसको भी हमें बॉईल करना है अच्छे से। कुछ सेकंड लगेंगे, लगभग आधा एक मिनट लगेगा। अच्छे से ये बॉईल जब हो जाएगा तब हम इसमें चाय पत्ती डालेंगे। और फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने दो चम्मच चाय पत्ती डाली है। आपकी चाय पत्ती जैसा कलर देती हो उसके हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अच्छा, चाय पत्ती डालने के बाद हमें कुछ सेकंड इसको बॉईल करना है, बस कुछ सेकंड के लिए बॉईल करेंगे, बस एक बॉईल आ जाएगा, ये कुछ सेकंड में आ जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, जब हम ठंडे पानी में कुछ चीज़ें डालते हैं, अदरक डालते हैं या चाय पत्ती डालते हैं, तो हमारी चाय में थोड़ा सा कड़वापन आ जाता है। इसीलिए हमें पानी को बॉईल करके ही कुछ चीज़ें इसमें डालनी है। और इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना है कि हमें पहले अदरक वगैरह डालनी है और उसके बाद हमें चाय पत्ती डालनी है। चाय पत्ती को बॉईल करना है अच्छे से। जब ऐसा बॉईल आ जाएगा तब हमें इसमें चीनी डालनी है। कुछ सेकंड ही लगेंगे चाय पत्ती डालने के बाद बॉईल आने में। और फिर हमने चीनी डाल दी है। चीनी मैंने यहाँ पर दो चम्मच डाल दी है, दो बड़ा चम्मच मैंने चीनी डाली है, टू टेबल स्पून। आप चीनी कम ज़्यादा कर सकते हैं जैसा आप पीते हो। और चीनी डालने के बाद भी इसको हमें बॉईल करना है ताकि जब हम इसमें दूध डालें तो इस हमारी चाय में पतलापन ना हो। तो चीनी हमें पहले डालनी है, बॉईल करना है। इसको देखिए इस तरीके से मिक्स भी कर दें ताकि चाय का, अदरक का और जो चीनी डाली है वो अच्छे से मिक्स हो जाए पानी में। और चलिए अभी एक अच्छा सा बॉईल आ गया है इसमें चीनी डालने के बाद। अब बारी आती है इसमें दूध डालने की। तो यहाँ पर मैंने जितना पानी लिया था उतना ही मैंने यहाँ पर दूध लिया है, एक कप दूध लिया है। और मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि मैंने यहाँ पर दो कप चाय का मेज़रमेंट बताया है सारी चीज़ों का। तो अभी दूध डालने के बाद फिर से इसको एक बार मिक्स कर देंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं और पूरा जो हमारा चाय का मिक्सचर है इसका टेम्परेचर बराबर हो जाए। बस इसको मिक्स करके अभी हम इसमें एक बॉईल आने देंगे। ये देखिए बॉईल आना शुरू हो गया है और इस टाइम पे हमें गैस का फ्लेम हाई रखना है, मीडियम रखना है, लो नहीं रखना है। और एक बॉईल आ जाएगा। देखिए धीरे धीरे बॉईल आना शुरू हो गया है और इसको बॉईल आने देंगे, ऊपर की तरफ आएगा तो। और ये देखिए ऊपर चाय आने लगी है। बस तभी हमें क्या करना है, एक कड़छी लेनी है और इससे इस चाय को इस तरीके से घुमा देना है। गैस का फ्लेम एकदम कम नहीं करना है, मीडियम कर लें और कड़छी से इस चाय को घुमा दें। ये तरीका बहुत ही अच्छा है एक चाय को अच्छे से पकाने के लिए। फ्रेंड्स इस तरीके से जब हम करछी से चाय को ऊपर नीचे करते हैं ना तो पूरी चाय का टेम्परेचर बराबर हो जाता है और वो बाहर नहीं निकलता, ज़्यादा नहीं होता है, मेंटेन रहता है उसका टेम्परेचर। और देखिए आप चीनी हमने पहले डाली थी तो बिल्कुल भी दूध डालने के बाद चाय पतली नहीं हुई है। अगर हम चीनी दूध डालने के बाद डालते तो हमारी चाय में पतलापन आ जाता, हमें उसको ज़्यादा पकाना पड़ता या दूध ज़्यादा डालना पड़ता, तो जिससे चाय का टेस्ट ख़राब हो जाता। और अगर हम चीनी बहुत पहले डाल देते, जैसे पानी चढ़ाया, अदरक डाला, उस टाइम पे डाल देते तो चाय के साथ चीनी भी बहुत ज़्यादा पक जाती, उससे भी टेस्ट ख़राब हो जाता। तो देखिए दूध डालने के बाद हमने इस चाय को लगभग दो मिनट के लिए पकाया है। आपको ऐसा लग रहा होगा फ्रेंड्स के तब ये डालो तब वो डालो। देखिए चाय तो तभी बनती है, चाय बनाना एकदम ऐसे आसान नहीं होता। ताज़ा कड़क चाय तो तभी बनेगी ना जब उसमें थोड़ा मेहनत लगाओगे। और लेकिन टाइम देखिए उतना ही लगता है। एक नॉर्मल दो कप चाय बनाने में पाँच मिनट लग ही जाते हैं। बस हम क्या करते हैं, सारी चीज़ें चढ़ा देते हैं और उसमें चाय पत्ती वगैरह सब डाल देते हैं। लेकिन नहीं फ्रेंड्स, हमें एक साथ ऐसा सब नहीं करना, बस थोड़ा सा इस चीज़ का ध्यान रखना है कि कब क्या चीज़ डालनी है। बस इतने से फ़र्क से ही हमारी बहुत अच्छी टेस्टी चाय बन जाती है। और बस पाँच ही मिनट लगे हैं इसमें। दो मिनट हमने दूध डाल के चाय पकाई है, उससे पहले एक एक मिनट हमने अपने मिक्सचर्स को पकाया है। जैसे जैसे हमने अदरक डाली, चीनी डाली, चाय पत्ती डाली, तब हमने उसको पकाया है। और लीजिए हमारी चाय बनकर रेडी हो गई है। दो मिनट बाद हमारी चाय का कलर देखिए, टेक्सचर देखिए, बहुत ही बढ़िया चाय बनी है। और चलिए अभी सर्व करते हैं इसको हम कुल्हड़ वाले कप में, क्योंकि आजकल सर्दी है और सर्दियों में कुल्हड़ वाले कप में डाल के चाय पीते हैं ना, तो हाथ में जब इस कुल्हड़ को पकड़ते हैं तो एक अलग ही स्वाद आता है, अलग अलग ही फीलिंग आती है और चाय का स्वाद दुगना हो जाता है। और ये लीजिए हमारी कड़क ताज़ा घर वाली चाय बनकर रेडी है, जिसकी एक चुस्की आपके पूरे दिन भर की थकान को दूर कर सकती है। फ्रेंड्स, एक बार आप इस मेज़रमेंट के साथ और इस तरीके से चाय बनाइए, आपके घर में सब पूछेंगे कि आपने कैसे बनाई है ये चाय। सबको बहुत पसंद आने वाली है और आपकी चाय के तो सब दीवाने हो जाएंगे। तो ये चाय ट्राई करना बनता है। और फ्रेंड्स, जब भी आप इस चाय को ट्राई करें तो कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। और रेसिपी अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। और अगर आप चाय लवर हैं तो इससे पहले मैंने हाईवे वाली chai ki recipe आपके साथ शेयर करी है, आप जाकर ज़रूर चेक करें। और नई नई रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.